हेलो व्यूवर्स, तो आज हम बात करते हैं एक ऐसे टॉपिक की जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में क्रूशियल पार्ट प्ले करता है। बात करते हैं PCB Repair की। आज जैसे ही मैंने PCB Repair का नाम लिया, आपके माइंड में कुछ क्वेश्चंस आए होंगे कि जैसे आप इस कोर्स को करने के बाद किसी भी चीज़ का PCB Repair कर सकते हैं, जैसे जो जनरली यूज़ चीज़ें हैं, मोबाइल चार्जर का पीसीबी, लैपटॉप चार्जर का पीसीबी। उसके बाद आपके माइंड में क्वेश्चंस आए होंगे कि अगर आप PCB Repair की ट्रेनिंग के लिए आपको इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड का होना ज़रूरी है या नहीं, उसके लिए आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो मैं आपको बता दूँ कि PCB Repair की जॉब या बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको दो चीज़ें ज़रूरी हैं, और वो क्या है। आप कभी भी मोबाइल चार्जर को अगर खोल के देखा हो आपने, या किसी भी एक छोटे या छोटे से लेकर बड़े इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को अगर आपने ओपन करके देखा हो, तो उसमें आपको दो चीज़ें दिखाई देती हैं, एक पीसीबी और उसके ऊपर लगे कंपोनेंट्स। तो जब हमें दो चीज़ें दिखाई दे रही हैं तो हमें उन दोनों चीज़ों की नॉलेज होनी ज़रूरी है। तो सबसे पहला आ गया आपका पीसीबी। अब आप पीसीबी को देखते हो तो एक हरे कलर की प्लेट दिखती है, जिसको हम जनरली लोग ऐसा बोल देते हैं जो नॉन टेक्निकल होते हैं, एक हरे कलर की प्लेट जिसको हम पीसीबी बोलते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। उसके ऊपर आपको लाइनें दिखती हैं जिनका टेक्निकल टर्म होता है रूटिंग, रूट्स या ट्रेसेस। वो क्या होते हैं, उसके बाद वो किस चीज़ का बना हुआ होता है, कैसे बनता है, उसका क्या काम होता है, उसके ऊपर जो पैड्स बने हुए हैं उनका क्या काम होता है। तो पीसीबी की नॉलेज होनी ज़रूरी है। उसके बाद कंपोनेंट लेवल की नॉलेज होनी ज़रूरी है, क्योंकि कंपोनेंट्स ही उस पीसीबी को रन कर रहे हैं। पीसीबी कंपोनेंट्स के बिना अधूरा है और कंपोनेंट्स पीसीबी के बिना अधूरे हैं। तो उन दोनों चीज़ों की नॉलेज हमें होनी चाहिए। अब इन दोनों चीज़ों की नॉलेज होनी क्यों चाहिए? तो फॉर एग्जांपल आपके पास कोई कस्टमर आ जाता है, उसका एक टीवी का टीवी ख़राब हो गया है, तो उसमें आपने उसका टीवी ओपन करा। तो सबसे पहले तो जो इतने आजकल इतनी टेक्नोलॉजी हाई है, जैसे लैपटॉप हो गया या टीवी हो गए, तो उनको आप पहली चीज़ तो आप ओपन ही नहीं कर पाएँगे। उनकी जो बाहर की चेसी होती है, कैबिनेट बोल सकते हैं, तो उसको ओपन करना ही सबसे ज़्यादा टिपिकल टास्क है। तो चलिए एक बार के लिए हमने वो नॉन टेक्निकल चीज़ है वो हमने ओपन कर ली। उसके बाद आता है कि आप उसका जो पीसीबी होगा, अब उस पीसीबी के अंदर आप अलग-अलग सेगमेंट्स भी देखते हो। पावर सप्लाई का सेगमेंट हो गया, अगर टीवी किट की बात करें तो पावर सप्लाई का सेगमेंट हो गया, उसके बाद ऑडियो सेगमेंट हो गया, उसके बाद वीडियो सेगमेंट हो गया, विजुअल सेगमेंट हो गया। तो कई सारे अलग-अलग सेगमेंट्स होते हैं, डिपेंड कि वो किस चीज़ का, किस चीज़ का प्रोडक्ट है, उससे क्या चीज़ रन हो रही है। तो हमने फॉर एग्जांपल टीवी की किट ली, तो कस्टमर आपके पास आया कि इसमें टीवी की, टीवी नहीं चल रहा है। तो सबसे पहले आप पावर सप्लाई चेक करोगे। पावर सप्लाई की जब मैं पावर दे रहा हूँ, पहले तो बिना पावर के चेक करोगे कि जो विजुअली आप चेक करोगे कि कोई पैड या कंपोनेंट तो ख़राब नहीं है। जैसे यूजुअली कैपेसिटर फट जाते हैं, ब्लास्ट हो जाते हैं, तो कैपेसिटर ब्लास्ट हो गया तो आपने वो चेक करा। अब जब कैपेसिटर ब्लास्ट हो गया तो वो अब उसके ऊपर जो वैल्यू लिखी हुई थी वो हमें पता नहीं है। अब अगर हमें बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स की नॉलेज नहीं होगी, सर्किट लेवल की नॉलेज नहीं होगी, तो हम उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? आप उसको कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि मुझे इस सर्किट के हिसाब से इतनी वैल्यू का कैपेसिटर लगाना है? तो वो चीज़ हम रेक्टिफाई कर ही नहीं पाएंगे जब तक हमें बेसिक लेवल की नॉलेज नहीं होगी। उसको प्रोडक्ट को खोलना, बंद करना, ये सब चीज़ें नॉन टेक्निकल हैं, लेकिन रिपेयर करने के लिए आपको टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए, बेसिक लेवल, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स की नॉलेज होनी चाहिए कि कौन सा कैपेसिटर अगर फट गया है, ख़राब हो गया है, मुझे वैल्यू नहीं दिख रही, तो उस सर्किट के हिसाब से मुझे क्या उसमें कैपेसिटर लगाना चाहिए। तो इसलिए हमारा पीसीबी और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स या कंपोनेंट लेवल की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अब उसके बाद चीज़ आ जाती है कि हम जब एक टीवी किट को रिपेयर कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो हमने सबसे पहले आप स्टेप वाइज चेक करोगे उनको, जो आप स्क्रीन पे भी मेरे देख रहे हो। तो सबसे पहले हमें प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करनी है कि प्रॉब्लम कहाँ से इमर्ज हुई है, कहाँ से स्टार्ट हुई है, पावर सप्लाई सेक्शन से हुई है, ऑडियो सेक्शन से हुई है, विजुअल सेक्शन से हुई है, कहाँ से प्रॉब्लम इमर्ज हुई है। उसके बाद आप उसमें जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं उनको रेक्टिफाई करोगे, ट्रबल शूट जिसको हम बोलते हैं, उनको ट्रबल शूट करोगे कि वो सही से काम कर रहे हैं, जिस मैनर में, जिस वैल्यू के हिसाब से वो लगे हुए हैं, वो वैल्यू वो उस वैल्यू के हिसाब से काम कर रहे हैं या नहीं, जिसके लिए आपको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स की नॉलेज ज़रूरी होगी। उसके बाद आप ऑडियो सेक्शन में जाओगे, अगर कस्टमर की कंप्लेंट है कि भाई इसका ऑडियो नहीं चल रहा, फिर आप ऑडियो सेक्शन चेक करोगे कि ऑडियो सेक्शन में क्या दिक्कत है, ऑडियो सेक्शन में क्या कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, उनको चेक करोगे। तो जब तक आपको कंपोनेंट्स की नॉलेज नहीं होगी तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि कौन सा कंपोनेंट क्या काम कर रहा है, उसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। बेसिकली हमें वर्किंग प्रिंसिपल पहले पता होना चाहिए पूरे सर्किट का, तभी हम उस पर एग्जैक्टली काम अच्छे तरीके से कर पाएंगे और इस बिज़नेस में ग्रो कर पाएंगे। अब बात आ जाती है कि ये तो एक कोर्स हो गया जो आपको एक जनरलाइज्ड PCB Repair करना सिखा देगा। हमने किसी भी चीज़ का एक बेसिकली हमारा जो मोटिव है वो बेसिक लेवल से लेके और एडवांस लेवल तक सिखाने का है। तो बेसिक लेवल में क्या है कि हमने जब देखा कि मोस्टली अगर आप कोई भी सर्किट देखोगे, कोई भी पीसीबी उठाकर देखोगे, तो उसमें 90-95% कंपोनेंट सेम रहते हैं, कैपेसिटर, डायोड, ट्रांजिस्टर सब सेम रहते हैं। तो हमें अगर एक बार वर्किंग प्रिंसिपल पता चल गया तो हम इजीली किसी भी चीज़ का PCB Repair कर सकते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब फॉर एग्जांपल मैंने अगर आपको बता दिया, अगर मैंने आपको कोई पीसीबी हैंड दे दिया हाथ में और मैंने बता दिया कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इतना वोल्टेज आ रही है, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये है, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वो है, तो आपको क्या होगा कि आप खाली एक लेमैन की तरह उसको सही कर दोगे, क्योंकि मैंने सब चीज़ें आपको बता दी हैं। लेकिन उसका वर्किंग प्रिंसिपल जब तक आपको नहीं पता तो आप खुद से कैसे सही करोगे, खुद से इस प्रोफेशन में कैसे ग्रो करोगे जब तक आपको उसको खुद का वर्किंग प्रिंसिपल नहीं पता, पीसीबी का वर्किंग प्रिंसिपल नहीं पता, कंपोनेंट्स का वर्किंग प्रिंसिपल नहीं पता, पूरे सर्किटरी का वर्किंग प्रिंसिपल नहीं पता।
तो इसलिए आपको पीसीबी लेवल और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स की नॉलेज होना ज़रूरी है। उसके बाद कुछ लोग बोल जानना चाहेंगे कि कुछ कुछ माइंड में क्वेश्चन आएगा कि मुझे सिर्फ एसी का PCB Repair करना है या मुझे सिर्फ टीवी का PCB Repair करना है। तो हमें सबसे पहला बेसिक चीज़ों पे ध्यान देना है। हमारी ट्रेनिंग डिपेंड कर, हमारी ट्रेनिंग बेस्ड ही सबसे पहले from beginning up to end. तो हम स्टार्टिंग से जो एक कॉमन चीज़ होती है उसको लेकर चलते हैं, उसके बाद हम स्पेशलाइजेशन में आते हैं। आपको एक बार सर्किट कैसे काम करता है वो पता चल गया तो उसके बाद एसी का सर्किट कैसे काम कर रहा है, टीवी का सर्किट कैसे काम कर रहा है, फ्रिज का सर्किट कैसे काम कर रहा है, तो वो सब चीज़ें बाद में आती हैं, वो जब चीज़ें स्पेशलाइजेशन में आती हैं। तो स्पेशलाइज स्पेशलाइजेशन करने से पहले आपको बिगिनर लेवल का जो एक बेसिक सर्किट है उसकी नॉलेज होना ज़रूरी है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको सिर्फ ये एक मैसेज दिया है कि PCB Repair में हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट है। मैंने जो स्क्रीन पर मेरे वीडियो चल रही थी उसमें मैंने कुछ स्टेप्स दिखाया आपको कि किस तरीके से हम स्टेप्स कैरी करेंगे जब हम पूरे PCB Repair का प्रोसेस फॉलो करेंगे, और उसके बाद हम क्या-क्या हमारे प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको एडिशनल पता होनी चाहिए, जैसे कन्फॉर्मल कोटिंग होती है पीसीबी के ऊपर, कोई पैच पैड डैमेज्ड है तो उसको कैसे सही करेंगे, कोई ट्रैक डैमेज्ड है तो उसको कैसे सही करेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपका एक पूरा पैकेज बन जाता है जिसमें आपको पीसीबी डिज़ाइनिंग, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स और उसके बाद आपका PCB Repair में जो भी सारी चीज़ें हैं, सोल्डरिंग, डी सोल्डरिंग टेक्निक्स, उन उस टाइम करते वक्त क्या प्रिकॉशंस होने चाहिए सोल्डरिंग करते वक्त, डी सोल्डरिंग करते वक्त, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं जो आपको सीखनी होंगी। तो ये फील्ड मेरे हिसाब से, क्योंकि PCB is the backbone of electronic industry, तो ये सब चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी हैं। और PCB Repair की डिमांड हमेशा रहेगी ही रहेगी, क्योंकि हर एक छोटे से छोटे से लेकर बड़े प्रोडक्ट में पीसीबी यूज़ होता ही है। एक पेन ड्राइव से लेकर और एरोप्लेन तक पीसीबी यूज़ होता ही है। तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है, वो एक ना एक टाइम पर आकर ख़राब होगा ही, कुछ भी खराबी आ सकती है, तो उसकी हमें रिपेयर करना आना चाहिए। तो ये एक अच्छा फील्ड है ग्रो करने के लिए, एक अच्छा फील्ड है ऑप्ट करने के लिए। तो अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो मैंने वीडियो में नंबर डिस्प्ले किया था, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है, अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप उस नंबर पर कॉल करके अपनी क्वेरी बता सकते हैं। All right, thank you.